Hello guys, how are you all? Welcome to our channel K R commerce classes. आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है हमारा Levels of Management, कि मैनेजमेंट का कितना लेवल होता है, कितने लेवल में वो वर्क करता है। इन सब चीज़ों का डिस्कशन करने से पहले हम आपसे कुछ बात करना चाहेंगे कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अभी 12th में गए हैं या जिनका एग्ज़ाम अभी पेंडिंग है। तो आप सब लोग इस वीडियो को as a fast track video देख सकते हो। हमारे चैनल पे आपके इलेवेंथ, 12th और सीए फाउंडेशन का सारा कोर्स free में अवेलेबल है। तो चलिए यही बताना था आपको। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक। तो Levels of Management, management कितने प्रकार के होते हैं और उनका लेवल क्या होता है। तो जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि यहाँ पे एक पिरामिड बना हुआ है। पिरामिड कैसा बना हुआ है, पिरामिड कैसा होता है आप सब लोग देखे होंगे, सेम वही है। तो इसमें फर्स्ट क्या दिया हुआ है कि top level management. Top level management में कौन सा आता है, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आता है, सीईओ, सीईओ आता है। ये लोग सारे प्रमोटर्स होते हैं। मान लो कि कोई ऑनर है या फिर सारे लोग जो टॉप लेवल में आते हैं। ये हम बात कर रहे हैं अभी बड़े ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। तो बड़े ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है कि फर्स्ट कौन आता है, top level management. Top level management में कौन सा आता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आता है, सीईओ आता है। सीईओ का फुल फॉर्म पता होगा आपको, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है। और सेकेंड कौन सा है, middle level management. Middle level management में कौन सा आता है, तो डिपार्टमेंटल मैनेजर आता है, हम्म, फाइनेंशियल मैनेजर आता है। अब आपको मिडिल लेवल समझ में नहीं आया होगा, मुझे पता है। तो इसके लिए हम देखते हैं कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में क्या सब काम होता है। मान लो कि कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, मैन्युफैक्चरिंग मतलब कि कुछ प्रोडक्ट का प्रोडक्शन करती है, तो उसके अंदर आपको किस किस, आ, कैसा कैसा डिपार्टमेंट बनाना होगा। तो उसमें एक कौन सा होगा, सेल्स डिपार्टमेंट होगा, एक परचेज डिपार्टमेंट होगा, एक कैश डिपार्टमेंट होगा, एक एचआर डिपार्टमेंट होगा। तो ये सारे जितने डिपार्टमेंट हैं उनके जो मैनेजर्स होंगे वो कौन आते हैं, डिपार्टमेंटल मैनेजर। वो सारे मिडिल लेवल मैनेजमेंट में आते हैं। अब हमारा कौन सा है last, lower level management. Lower level management क्या होता है कि जो मैनेजमेंट का सबसे निचला भाग है, मैनेजमेंट का, मैंने क्या कहा, मैनेजमेंट का निचला भाग, ना कि ऑर्गेनाइजेशन के सबसे नीचे लेवल पे जो काम करते हैं उनके बारे में मैं नहीं बात कर रहा हूँ। मैनेजमेंट में जो सबसे नीचे लेवल पे होते हैं तो वो कौन होते हैं, सुपरवाइज़र और फोरमैन। सुपरवाइज़र कौन होता है, तो जो सुपरवाइज किसी चीज़ का सुपरविज़न करता है, जो किसी चीज़ का देख रेख करता है। तो अब आपको पता होगा कि कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के अंदर क्या चीज़ होगा कि बहुत सारे लेबर लोग होंगे जो फैक्ट्री में काम करते होंगे, बट सारे लोग तो आप सबको ऑर्गेनाइज तो नहीं कर सकते हो। एक परचेज मैनेजर सारे लोगों को मैनेज नहीं कर सकता है, या फिर एचआर मैनेजर सारे लोगों को, सारे लेबर्स को मैनेज नहीं कर सकता है। तो उसके लिए हम क्या लगाते हैं, फैक्ट्री में कुछ सुपरवाइज़र लगाते हैं जो उन लोगों का देख रेख करता है। तो ये तीनों Levels of Management हो गया हमारा, ठीक है। तो अब हम कौन सा देखेंगे आगे, हमारा कौन सा चल रहा है टॉपिक, आगे है हमारा टॉप लेवल मैनेजमेंट जो आगे डिस्कस किया हुआ है यहाँ पे, मिडल लेवल, ये आप खुद से पढ़ सकते हो। और अगर आपके पास पीडीएफ नहीं है तो आप कमेंट करो, मैं आपको पीडीएफ सेंड करूँगा। अगर आपके पास मेरा फ़ोन नंबर नहीं है तो मेरा फ़ोन नंबर नोट कर लो, seven four double eight four seven two nine और टू सेवन, ठीक है। ये, ये मेरा फ़ोन नंबर है, आप यहाँ से मेरे से, मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अब हम क्या देखेंगे, यहाँ पे है Functions of Management और एलिमेंट्स ऑफ Management, कि मैनेजमेंट कौन-कौन सा काम करती है। तो मान लो कि आप एक चाय का दुकान खोलने वाले हो, आप, आप खुद, खुद के ऊपर मत लो, आप सोच लो कि आपका कोई निकम्मा फ्रेंड चाय का दुकान खोलने वाला है, ठीक है। तो निकम्मे फ्रेंड के बारे में सोचो तो ज़्यादा मज़ा आएगा आपको पढ़ाई करने में। तो इसके अंदर फर्स्ट कौन सा आता है कि हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखो फर्स्ट है प्लानिंग। हमारा प्लानिंग सबसे पहले जब आप business स्टार्ट करते हो तो business स्टार्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, प्लानिंग करना पड़ता है कि हमें क्या सब करना है। मान लो कि आपको चाय का दुकान खोलना है तो चाय के दुकान को खोलने के लिए आपको प्लान करना पड़ेगा। प्लान करने के बाद आप जो सब सोचे हो सारे चीज़ को ऑर्गेनाइज करोगे। तो ऑर्गेनाइज किस चीज़ को करोगे, तो प्लानिंग किस चीज़ का किया आपने, चाय का दुकान खोलने का। तो अगर आप चाय का दुकान खोलते हो तो इसमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, मान लो कि एक गैस सिलेंडर की ज़रूरत पड़ेगी, एक टपरी की ज़रूरत पड़ेगी और दूध वगैरह सारा कुछ रॉ मटेरियल। तो इन सब चीज़ों का ऑर्गेनाइजिंग करोगे आप, मतलब आपका फ्रेंड सारा कुछ ऑर्गेनाइज करेगा। उसके बाद हम क्या करते हैं कि आपका फ्रेंड ना बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया, मतलब चाय बेचते बेचते एरिया का सबसे नंबर वन चाय वाला बन गया। अब वो क्या करेगा कि वो सोचेगा कि हम थोड़ा business को आगे बढ़ाएँ। आगे बढ़ाने के लिए वो क्या करेगा कि अपने दुकान के अंदर दो तीन स्टाफ रखेगा। तो स्टाफ क्यों रखेगा, क्योंकि वो अकेला उस चीज़ को संभाल नहीं पा रहा है, या फिर वो नेक्स्ट एक और ब्रांच खोल रहा है अपने दुकान का, उसके लिए स्टाफिंग कर रहा है। तो कुछ लोगों को भर्ती करेगा, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टाफिंग कर, बोलते हैं। और स्टाफिंग के बाद क्या होता है कि जब वो आदमी वहाँ पे आएगा जॉब करने के लिए तो उसे पता नहीं है कि उसे करना क्या है। तो जब उसे पता नहीं है उसे करना क्या है तो आप क्या करोगे, उसको ट्रेनिंग दोगे। ट्रेनिंग को क्या बोलते हैं हम, डायरेक्टिंग। तो यहाँ पे फोर्थ नंबर पे कौन सा आता है, डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग क्या करोगे कि आप उसे बताओगे कि हाँ कौन सा काम करना है और कौन सा काम नहीं करना है। अगर उसे सिर्फ चाय बांटना है तो सिर्फ चाय बांटने का आप ट्रेनिंग दोगे, ना कि उसे चाय बनाने का ट्रेनिंग दोगे, ठीक है। और जब सारा काम हो गया तो अब क्या होता है कि कंट्रोलिंग आता है फिफ्थ नंबर। तो कंट्रोलिंग में हम क्या करते हैं कि वो आदमी जिसको हमने रिक्रूट किया है, जो आ, हमारा स्टाफ है, वो सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, उस चीज़ को देखने के लिए हम क्या करेंगे, उसका कंट्रोल करेंगे कि वो बंदा सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है।
तो पांचों चीज़ समझ में आ गया। फर्स्ट कौन सा था? प्लानिंग। सेकंड कौन सा था? Organising. Third staffing, fourth directing and fifth controlling. ये सीक्वेंस वाइज आता है, आप स्टोरी याद रखोगे तो आपको सारा कुछ समझ में कॉन्सेप्ट वाइज क्लियर होता रहेगा। ठीक है, तो हमारा इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे जो है कोऑर्डिनेशन। तो अभी के लिए stay tuned, stay connected and जय हिंद, जय।